अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सी ब्रेकफास्ट रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये Mooli ke parathe की रेसिपी है और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनते हैं और बहुत ही ईजी है इसको बनाना। ट्रेडिशनली मूली को ग्रेट करके उसको स्टफ़ करके पराठे बनाए जाते हैं, वो थोड़े डिफ़िकल्ट होते हैं और सबको अच्छे भी नहीं लगते, बट इस तरह से अगर आप पराठे बनाएंगे तो ये सबको अच्छे लगेंगे, इंक्लूडिंग छोटे बच्चे जो घर पर होते हैं उनको भी बहुत पसंद आएंगे ये, और आप उन्हें ये ब्रेकफास्ट में उनके लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि ये वाली जो रेसिपी है ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो उनको अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा मेरे साथ साथ। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो Mooli ke parathe बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ऑब्वियसली मूली। तो हम मूली लेंगे। मैंने एक बड़े साइज़ की मूली थी, उसको मैंने पील कर लिया, पहले अच्छे से वॉश करा, पील करा, फिर ग्रेट कर लिया। अच्छा, ये ग्रेट हो गई है। साथ ही में हमें चाहिए होंगे थोड़े से स्प्रिंग अनियंस और हरा धनिया। तो मैंने बस एक छोटा सा क्वार्टर बंच हरे धनिए का और स्प्रिंग अनियंस का ले लिया था और उसको बाद बहुत बारीक चॉप करके इसी के अंदर मिला दिया था। अच्छा, ये स्प्रिंग अनियंस ऑप्शनल है, हरा धनिया भी ऑप्शनल है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, बट इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो और लेकिन अगर आपके पास हरा प्याज नहीं है तो आप उसकी जगह नॉर्मल जो प्याज होते हैं उनको बहुत बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। अच्छा जी, अब हम इसके अंदर कुछ ड्राई स्पाइसेस डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है ये नारियल का बुरादा है, दो टेबल स्पून, एक चम्मच नमक है, लाल मिर्चें हैं, ज़ीरा है एक चाय का चम्मच, आधा चम्मच इसके अंदर गरम मसाला है और आधा चम्मच मैंने इसमें अजवाइन डाली है। क्योंकि मूली की तासीर थोड़ी ठंडी होती है तो अजवाइन अगर आप डालेंगे तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसे सर्दियों में भी आराम से खाया जा सकता है। तो चलिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को। अच्छा, नमक और मिर्च आप अपने हिसाब से, अपने घर के टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। ये मेजरमेंट में जो मिक्सचर था वो टू कप्स था, तो उसके अंदर जो मैंने आटा ऐड किया है वो almost two and half cup add किया है। तो दो से ढाई कप इसके अंदर आटा, मतलब जितनी क्वांटिटी में मूली है उतनी ही क्वांटिटी में आटा भी इसके अंदर डल जाएगा। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, बट मैं इक्वल प्रपोर्शन से थोड़ा सा ज़्यादा डाल देती हूँ, तो उससे बहुत मतलब पराठे जो हैं बहुत क्रिस्पी और बहुत अच्छे बनते हैं। और ज़रूरत के हिसाब से आप थोड़ा बहुत ऊपर से भी आटा इसमें डाल सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि ये अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा। हमें इसे बस बाइंड करना है और गूंद लेना है। और ये लीजिए गूंद भी गया फटाफट से। ये इसे फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट के लिए ढक के रख दीजिएगा, थोड़ा सेट हो जाता है आटा तो उसको और मैनेजेबल हो जाता है। आराम से आप उसकी फिर इस तरह से बेलेंगे तो टूटेगा नहीं, क्योंकि इसके अंदर मूली ज़्यादा है, स्टफिंग ज़्यादा है इसलिए। तो हम पंद्रह से बीस मिनट आप इसे थोड़ा सा रेस्ट दे दीजिएगा। अब उसको हम बेलेंगे। हमने पेड़ा लिया, एक मीडियम साइज़ का पेड़ा लिया और इस तरह से हम इसे बेल लेंगे। एजेस चारों तरफ से अगर आपको लग रहा है बिल्कुल इक्वल नहीं आ रहे तो कोई बात नहीं है, क्योंकि इसमें मूली की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है इसलिए थोड़े थोड़े से साइड से क्रैक्स तो रहते ही हैं, बट ये बहुत टेस्टी बनता है। इस पर हम हल्का सा ऑयल ब्रश कर लेंगे इस तरह से और अब दोनों साइड से हम इसको कुक कर लेंगे जैसे नॉर्मली पराठों को हम कुक करते ही हैं। तो इसमें ऑयल बहुत कम लगता है, तो मतलब ना के बराबर ही है, वन टीस्पून से भी कम इसके अंदर ऑयल लगा था और ये शानदार से पराठे बन जाते हैं मिनटों में। ये देखिए हमारा पराठा बन भी गया। तो इस तरह से मैं फटाफट से सारे पराठे बना लेती हूँ।
और इसको आप आराम से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। ये जो आपका जो डो है ये दो से तीन दिन आराम से चल जाता है। आप इसे फ्रिज में रख दीजिएगा और नेक्स्ट डे भी आप इससे पराठे बना सकते हैं। तो इससे जो है ना सुबह की जो टेंशन है वो बहुत कम हो जाती है कि सुबह में क्या बनाएं नाश्ते में। तो इस तरह की चीज़ें हेल्दी भी होती हैं और सबको पसंद भी आ जाती हैं। इस तरह से अगर आप नॉर्मली मूली की सब्ज़ी या कुछ बनाते हैं तो बच्चे नहीं खाते, बट इस तरह से बच्चे खा लेंगे। तो ये अब हमने देखिए इसे सर्व भी कर दिया है और साथ में इसके आप चाहें तो दही के साथ इसे सर्व कर सकते हैं या फिर अपनी किसी भी फेवरेट अचार या चटनी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं और ये बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा और इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मुझे अपनी बहुत सारी दुआ में याद रखिएगा और मेरी अम्मी को भी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।